नमस्कार दोस्तों, एनालॉग इलेक्ट्रॉनिक्स लेक्चर सीरीज़ में आप सबका बहुत स्वागत है। इस वीडियो में दोस्तों Darlington Amplifier की एसी एनालिसिस इन डिटेल हम स्टडी करेंगे। ये जो इक्विवेलेंट सर्किट है, hybrid equivalent circuit, last video में दोस्तों एक Darlington Amplifier सर्किट से hybrid इक्विवेलेंट सर्किट कैसे बनता है वो मैं एक्सप्लेन कर चुका हूँ। तो बिना टाइम वेस्ट किए हम सबसे पहले Current गेन पे एनालिसिस करेंगे। दोस्तों Current गेन क्या होता है? आपका output current divided by input current, right. और जो Darlington Amplifier है वो आउटपुट हम जो हमारा सेकंड अमीटर टर्मिनल होगा वहाँ पे लेते हैं। तो यहाँ पे जो, जो आर ई यहाँ से जो करंट फ्लो करेगा दोस्तों वो हमारा आउटपुट करंट होगा। तो आउटपुट करंट आपका आई नॉट है और जो इनपुट करंट है यानी जो आपका फर्स्ट ट्रांजिस्टर का बेस टर्मिनल है वहाँ जो करंट जाएगा वो हमारा इनपुट करंट है, that is I B one. तो इसको हम लिखेंगे that is I naught divided by I B one. अब देखो दोस्तों आई नॉट क्या होगा, सबसे पहले आई नॉट को निकालते हैं। आई नॉट देखो दोस्तों यहाँ ये जो पॉइंट है इसके बाद जो करंट आया वो आई नॉट है, लेकिन यहाँ करंट कहाँ से आया? एक करंट तो दोस्तों यहाँ से आएगा और एक करंट डेफिनेटली आपका यहाँ से आएगा। यहाँ से आने वाला करंट है दोस्तों आई बी टू, तो ये करंट मैं यहाँ लिखूंगा आई बी टू प्लस, और ये करंट क्या है दोस्तों beta times I B two, that is beta times I B two. तो इसको मैं वैसे भी ये लिख सकता हूँ आई बी टू अगर मैं कॉमन लूँ तो दोस्तों क्या बनेगा, that is one plus beta, ठीक है। ये हमारा आई नॉट है। अब पॉइंट ये है दोस्तों कि जो हमारा आई बी टू है ये क्या है, आई बी टू, आई बी टू आपका ये करंट है, यहाँ से ये जो करंट आया ये आई बी टू है। लेकिन दोस्तों यहाँ पे दो रास्तों से करंट आता है, एक यहाँ से आया और एक दोस्तों यहाँ से आया। यहाँ से जो करंट आया वो आई बी वन है, यहाँ से जो करंट आया वो beta times I B one है। तो इसका मतलब ये हुआ कि जो आई बी टू करंट है एक्चुअल में इन दोनों करंट्स का सम ही है, ठीक है। तो ये होगा आपका I B one plus beta times I B one. अब यहाँ से अगर मैं आई बी वन कॉमन लूँ तो वन प्लस बीटा आपका बचेगा, ठीक है। ये हमारा है आई बी टू। अब आई बी जो टू करंट हमने यहाँ निकाला है दोस्तों, इस करंट को आप यहाँ पुट कर दीजिए, आई नोट का एक और एक्सप्रेशन आपको मिल जाएगा। ये क्या होगा, आई बी टू यहाँ पुट करेंगे तो ये बनेगा दोस्तों I B one multiply with one plus beta, और अब ये वन प्लस बीटा यहाँ लिख दीजिए, हमने सिंपली आई बी टू जो करंट है उसकी वैल्यू इस इक्वेशंस में पुट की है। अब इसके बाद दोस्तों आई नॉट इस फैक्टर को इसके नीचे ले जाइए तो ये आपका क्या बनेगा, I naught divided by I B one, और ये क्या बनेगा, one plus beta multiply with one plus beta. ये क्या है दोस्तों, ये आउटपुट करंट है, ये इनपुट करंट है। Output current divided by input current is nothing but your current gain. तो दोस्तों जो आपका Darlington Pair Amplifier होता है उसका करंट गेन होता है one plus beta whole square. इसको हम ये भी लिख सकते हैं one plus beta whole square. लेकिन दोस्तों यहाँ पे एक छोटी सी अजम्पशन मैं ले सकता हूँ। अगर मान लीजिए बीटा आपका बहुत ज़्यादा है, मान लीजिए बीटा आपका 500 है, तो 500 में 1 ऐड करेंगे तो कोई ज़्यादा सिग्निफिकेंट चेंज नहीं होगा। तो इसीलिए मैं यहाँ पे बीटा को बहुत ज़्यादा इमेजिन करूँ तो 1 plus beta almost equal to beta होगा और करंट गेन आपका दोस्तों क्या आएगा, दैट इज़ बीटा स्क्वायर। तो जो Darlington Pair Amplifier हैं उनका जो करंट गेन है वो आपका बीटा स्क्वायर होता है और इसी वजह से दोस्तों इन एम्पलीफायर्स को हम सुपर बीटा एम्पलीफायर भी कहते हैं। अब आ जाओ दोस्तों Input Resistance पे। Input Resistance क्या होता है? Input Resistance होता है input voltage divided by input current. दोस्तों Input Voltage आपकी यहाँ पे है, राइट, और ये वोल्टेज आप कैसे निकालोगे? वोल्टेज निकालने के लिए आपको सिंपली केवीएल अप्लाई करना होगा। इस टर्मिनल से मुझे किसी भी क्लोज्ड रास्ते से होते हुए ग्राउंड तक पहुंचना है। तो दोस्तों मैंने यहाँ से यहाँ से होता हुआ मैं फाइनली इस ग्राउंड तक पहुंचूंगा और यहाँ क्या लगाऊंगा, केवीएल। और जैसे ही मैं केवीएल लगाऊंगा देखते हैं वी इनपुट, वी इनपुट क्या होगा। V input is equal to, that is पहला ड्रॉप ये होगा दोस्तों I B one multiply H I E plus दूसरा ड्रॉप क्या होगा दोस्तों, H I E into I B two, तो I B two into H I E. तीसरा ड्रॉप क्या होगा दोस्तों, I naught multiply with R E, और इसके बाद फाइनली मैं ग्राउंड तक पहुंच गया। ठीक है, अब आई बी टू की वैल्यू और आई नॉट की वैल्यू ऑलरेडी आ चुकी है। I naught in terms of I B one ये है और I B two in terms of I B one ये है। इन वैल्यूज़ को दोस्तों आप पुट कर लीजिए वी इनपुट। तो पहला होगा I B one multiply with H I E plus I B two क्या है, I B one multiply with one plus beta, तो ये होगा दोस्तों I B one multiply one plus beta into H I E plus I naught क्या है दोस्तों, I B one one plus beta square, तो ये है दोस्तों आपका I B one one plus beta square multiply with R E. ठीक है, यहाँ से दोस्तों तीन हमारे ये फैक्टर हैं, वन, टू और थ्री। तीनों फैक्टर्स में आई बी वन आप कॉमन ले सकते हो और उस कॉमन आई बी वन को आप वी इनपुट के नीचे डाल सकते हो। तो फाइनली जो एक्सप्रेशन होगा वो होगा V input divided by I B one that is equal to H I E plus one plus beta into H I E, ठीक है, plus one plus beta square multiply with R E. ये आपका दोस्तों क्या बना, input resistance of Darlington pair amplifier. ठीक है, ये आपका एक्सप्रेशन है। लेकिन अगर मैं यहाँ पे एक हल्की सी अजम्पशन यूज़ करूँ कि एच आई ई मान लीजिए बहुत कम है तो one plus beta times H I E काफ़ी ज़्यादा होगा, और दोस्तों इससे भी कहीं ज़्यादा क्या होगा, one plus beta whole square into R E. तो इसका मतलब ये है कि आपका जो ये फैक्टर है, ये वाला, ये वाला फैक्टर इतना बड़ा है as compare to these two factors, इन दोनों को हम ऑलमोस्ट नेग्लेक्ट मान लेते हैं और हमारा जो Input Resistance है अप्रोक्सीमेटली उसको ये लिखा जा सकता है one plus beta whole square multiply with R E, ammeter का, अमीटर रेजिस्टेंस। तो ये है दोस्तों आपका second A C analysis of input resistance, that is one plus beta square into R E. यहाँ से एक जो पहले वीडियो में मैंने एक्सप्लेन किया था कि इसका बहुत ज़्यादा Input Resistance होता है, वो हमने डिराइव कर लिया, और मैंने बोला था इसका Current Gain बहुत ज़्यादा होता है, वो भी हमने डिराइव कर लिया। अब दोस्तों बात करते हैं Voltage Gain की। Voltage Gain क्या है? Voltage Gain होता है दोस्तों output voltage divided by input voltage. Output voltage क्या होगा दोस्तों, I naught multiply with R E. इसी आर ई रेजिस्टेंस के अक्रॉस जो ड्रॉप है वही आपका क्या है, आउटपुट वोल्टेज है। It is equal to I naught multiply with R E. I naught की वैल्यू हमें पता है in terms of I B one क्या होगा, I B one multiply one plus beta whole square multiply with R E. ये तो आपका वी नॉट है, ठीक है, आउटपुट वोल्टेज। और Input Voltage क्या है, Input Voltage आप अभी निकाल चुके हो, राइट। इस एक्सप्रेशन को लिख दीजिए, ये होगा आपका I B one H I E plus I B one one plus beta into H I E plus I B one one plus beta whole square into R E. अब सिंपली आप क्या करेंगे, इन दोनों को डिवाइड कर दीजिए to find out the voltage gain. तो V naught divided by V in क्या बनेगा दोस्तों, I B one multiply one plus beta square multiply with R E divided by V in क्या है, इसको एज इट इज़ यहाँ रख दीजिए। आई बी वन अगर मैं कॉमन ले लूँ तो पूरी बड़ी ब्रैकेट्स में बाकी बचा एक्सप्रेशन लिखा जा सकता है, that is H I E plus one plus beta into H I E plus one plus beta whole square multiply with H R E. ठीक है, तो इसमें हमने देखा था कि ये जो फैक्टर है हमारा, ये जो फैक्टर है, ये फैक्टर इतना बड़ा है as compare to sum of these two factors कि इन दोनों फैक्टर्स के सम को हम नेग्लेक्ट कर सकते हैं। और इसी वजह से दोस्तों यहाँ पे एक एक्सप्रेशन आएगा V naught upon V in, वो क्या बनेगा, आ, पहले तो आप ये जो बेस करंट्स हैं I B one I one cancel out होंगे, ऊपर बचेगा दोस्तों आपका one plus beta whole square multiply with R E, और नीचे क्या होगा दोस्तों, इन दोनों फैक्टर्स का sum as compare to these two factors, क्योंकि दोस्तों देखो बीटा बहुत ज़्यादा होता है तो H I E almost one kilo ohms होगा, one plus beta, let us say beta five hundred है तो यहाँ कितना होगा 500 किलो ओम्स, तो 500 kilo ohms as compare to one ohms बहुत ज़्यादा है तो इसको नेग्लेक्ट कर देंगे। अब यहाँ देखेंगे दोस्तों, अ, five kilo, अ, five hundred, raise to power two, ये तो बहुत बड़ा नंबर हो गया, और आर ई रेजिस्टेंस वैसे ही हम ज़्यादा रखते हैं तो इसीलिए ये resistance as compare to these two factors बहुत ज़्यादा होगा, इसीलिए हम इसको approximately one plus beta square multiply with R E रख देते हैं। अब नोमिनेटर और डिनोमिनेटर बिल्कुल सेम है दोस्तों, इसी वजह से जो हमारा वोल्टेज गेन हमें मिलेगा that is equal to one, that is almost equal to one. तो यहाँ से जो पहली वीडियो में पॉइंट कवर किया था हमने कि इसका जो वोल्टेज गेन है वो यूनिटी है, उसका डेरिवेशन भी हम कंप्लीट कर चुके हैं। तो इसी वजह से दोस्तों इसको हम क्या कहते हैं, वोल्टेज बफर, यानी वोल्टेज बफर में काफ़ी, अ, हेल्पफुल है और वोल्टेज गेन यूनिटी है, इसी वजह से हम कॉमन कलेक्टर कॉन्फ़िगरेशन को अमीटर फॉलोवर कहते थे। यहाँ पे एक पॉइंट मैं ज़रूर ऐड करूँगा कि जो हमारा Current गेन है वो ऑलमोस्ट हमें बीटा स्क्वायर मिलता है, इसी वजह से इस Darlington Pair Amplifier को क्या बोलते हैं, सुपर beta amplifier. बहुत सारे नाम हैं, इन नाम में आप कंफ्यूज मत होना। Darlington Pair Amplifier साइंटिस्ट के नाम से, एक्चुअल इसका लॉजिकल नाम है common collector with common collector configuration. Current gain बहुत ज़्यादा होने की वजह से सुपर बीटा एम्पलीफायर्स भी कह देते हैं। Input Resistance काफ़ी ज़्यादा है। Voltage gain दोस्तों इसका ऑलमोस्ट यूनिटी होता है, इसीलिए इसको हम वोल्टेज बफर की तरह भी काम करवा सकते हैं। तो ये था दोस्तों Darlington Amplifier का in detail AC analysis. I hope दोस्तों सारा सब कुछ आपको समझ आ गया होगा। This is the end of the video. Thank you so much for watching this video.